नमस्कार, आप सभी को ओम शांति। आपके सामने बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट लेके हम उपस्थित हुए हैं। आज का Vijay mantra 365 दिन के ये हर रोज़ के Vijay mantra और उसके ऊपर आपको हर एक दिन के लिए उमंग उत्साह देने वाले, जीवन में आगे बढ़ने वाले, ऐसे मन को आनंदित करने वाले, उत्साह देने वाले विचार आपके सामने रखेंगे। आज सबसे पहला विचार आपके सामने हम रख रहे हैं, सफल जिंदगी जीना भी एक कला है। आप अपनी तुलना कभी भी किसी अन्य से नहीं करो, क्योंकि आप जैसे भी है सर्वश्रेष्ठ है, अभिन्न है। अपने कर्म को कभी भी आप नहीं छोड़ो। आ, मित्र हो, देखा जाता है जीवन के किसी एक फील्ड में अगर कोई व्यक्ति सक्सेस हो जाता है, सफल हो जाता है, तो हम समझ लेते हैं कि वो व्यक्ति बहुत ही सफल है। चाहे वो फील्ड किसी भी प्रकार का हो सकता है, फिल्म इंडस्ट्री हो, क्रिकेट हो, अन्य कोई भी बिजनेस का जगत हो, लेकिन इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है, अगर उस एक फील्ड में वो व्यक्ति सफलता के शिखर पर पहुंच तो गया है, लेकिन अगर उसके जीवन के अंदर खुशी नहीं है, संतुष्टता नहीं है, आनंद नहीं है, तो उसको सफल नहीं माना जाता है। हम सफल जिंदगी उसको कहेंगे कि जिन्होंने अपने जीवन के अंदर खुशी को प्राप्त किया है, आनंद को प्राप्त किया है, ऐसे व्यक्ति प्रेरणादायी होते हैं और जिंदगी को सही मायने में औरों के सामने एक प्रेरणा स्रोत होते हैं। इसलिए मित्रों, हम अपनी तुलना कभी भी किसी अन्य से न करें। आपको जीवन के अंदर दो चीज़ों को बहुत ही ध्यान रखना है। एक तो आपके पास जो कुछ आपने हासिल किया है उसको स्वीकार करो, उसका आनंद ले लो, और जो कुछ आपने हासिल नहीं किया है उसको प्राप्त करने के लिए आप प्रयास करो, पुरुषार्थ करो, वो चीज़ आपको मिल जाएगी। लेकिन वो चीज़ नहीं मिल रही है, इसलिए आप जीवन में कभी परेशान कभी नहीं होना। अगर अन्य किसी के पास बहुत अच्छी गाड़ी है, बहुत अच्छा बंगला है, वो चीज़ आपके पास नहीं है, तो हमें उसको देख के अपने मन के अंदर हीन भावना कभी व्यक्त नहीं करना, क्योंकि इस सृष्टि रंगमंच पर हर एक का पार्ट भिन्न भिन्न है। आपका रोल कोई भी व्यक्ति दूसरा अदा नहीं कर सकता है, इसलिए आपके पास जो कुछ है उसका आप आनंद लेना सीखो। और जो कुछ आपके फील्ड में, चाहे जिस भी क्षेत्र में आप चल रहे हो, उसको प्राप्त करने के लिए आप पूरा प्रयास करो और अपने कर्म से कभी भी हटो नहीं। जब आप अपने कर्म को सर्वश्रेष्ठ देना प्रयास करेंगे, उसमें सर्वश्रेष्ठता लाएंगे, उसके साथ वैल्यूज़ को जोड़ेंगे, तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ कि सचमुच सफल ज़िंदगी क्या है वो कला आप सीख पाएंगे। और हम यही सभी चाहते हैं कि हमारा जो जीवन है वो सफल हो, यूनिक हो, तो सभी के सामने हम एक मार्गदर्शन मार्गदर्शन का स्रोत बने। तो बस इसी Vijay mantra से हम ये शिक्षा ले लेंगे कि एक जीवन श्रेष्ठ बनाने की जो कला है वो हमें सीखनी है। Thanks, all the best आप सबको। ओम शांति।